नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top. मैं हूं आदेशपुरी। बीपीएससी के द्वारा प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षक के रिजल्ट घोषित कर दिए गए। बासठ हजार कैंडिडेट जो हैं वो आ, सफल हुए हैं इस परीक्षा में, सीटें खाली रह गई हैं। और ऐसे में जो छात्र हैं, छात्रों का यही कहना है कि हम वेटिंग लिस्ट जारी किया जाए और पूरे सीटों पर भर्ती जो है वो सुनिश्चित किया जाए। प्राइमरी विद्यालयों के छात्रों का कहना है कि टीआरई टू आ रहा है, उसमें छठी से लेकर बारहवीं तक के सीटें रहेंगी और ऐसे में प्राथमिक विद्यालय को लेकर परीक्षा टीआरई टू में नहीं होगा। तो जो प्राथमिक विद्यालय में सीट बचे हुए हैं उन पर उनके लिए वेटिंग लिस्ट जारी किया जाए और कैंडिडेट्स को मौका दिया जाए। इसके साथ साथ छात्रों का यह भी कहना है कि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो ग्यारहवीं से बारहवीं में चुन लिए गए हैं और पीआरटी में भी उनका चयन हुआ है। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका रिजल्ट नौवीं से दसवीं में भी आएगा, पीआरटी में भी उनका रिजल्ट है। इसके अलावा बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो सीटेट फेल कर चुके हैं, जो डीएलएड नहीं पास किए, जो बीएड पास नहीं किए, क्योंकि अपीयरिंग को भी मौका दिया गया था। तो ऐसे में एक बहुत बड़ी संख्या रहेगी छात्रों की रिजल्ट के अलावा जो कि पीआरटी में ज्वाइन नहीं कर पाएंगे। ऐसे में छात्रों का कहना है कि वेटिंग लिस्ट जारी किया जाए और जिन छात्रों का कुछ अंकों से नहीं हो पाया है उनको इसमें मौका दिया जाए। कहने का मतलब है कि बीपीएससी के परीक्षा में वेटिंग लिस्ट की मांग जो है वो शुरू हो गई है और छात्रों का यही कहना है कि देखिए नौवीं, दसवीं और ग्यारहवीं, बारहवीं के लिए तो सीटें आ रही हैं, अगर वो इसमें नहीं होता है उनका चयन, सीटें खाली रह जाती है तो अगली बार में वो पूरा कर लेंगे, लेकिन हमारा एग्जाम तो अभी नहीं होने वाला है। टीआरई टू जो है उसमें प्राथमिक विद्यालय का एग्जाम है नहीं, सीट है नहीं, तो ऐसे में सीटें भी खाली रह जाएं और हम बेरोजगार भी रह जाएं।
परफेक्शन आईएएस सिविल सेवा, बीपीएससी, यूपीएससी परीक्षा के लिए एकमात्र समर्पित और रिजल्ट ओरिएंटेड संस्थान, बेहतर सफलता के लिए केंद्रित perfection IAS foundation course Hindi और इंग्लिश माध्यम में विश्वसनीय गाइडेंस के साथ सुनिश्चित की जाती है। चौसठवीं, पैंसठवीं, छियासठवीं बीपीएससी परीक्षाओं में सबसे ज्यादा 107, उनहत्तर, 131 क्रमशः रिजल्ट देने वाली संस्थान perfection IAS, Kumar tower, Boring Road, Patna.
ये सही नहीं है। और उनका यही कहना है, चूँकि ये वेटिंग लिस्ट का प्रोसेस आपको हम बता दें, वेटिंग लिस्ट जारी करने का आदेश जो है वो सरकार के द्वारा ही दिया जा सकता है। सरकार के अनुमति के बाद ही बीपीएससी वेटिंग लिस्ट जारी कर सकती है। तो छात्रों का कहना है कि सरकार जो है इस पर विचार करे और जल्द से जल्द वेटिंग लिस्ट जारी किया जाए, ज्वाइनिंग के बाद भी वेटिंग लिस्ट जारी किया जाए, क्योंकि ज्वाइनिंग में क्लियर हो जाएगा कि कितने लोग आते हैं, कितने लोग नहीं आते हैं, और उसके अनुपात में जो सीटें खाली रहती है उसको लेकर आयोग के द्वारा वेटिंग लिस्ट जारी करवाया जाए। और वेटिंग लिस्ट जारी होना ज़रूरी भी है। हम सिविल सेवा में भी और बीपीएससी के अन्य परीक्षाओं में भी छात्रों की हमेशा से मांग रही है कि वेटिंग लिस्ट जारी किया जाए, लेकिन बिहार सरकार के द्वारा इसको लेकर अनुमति नहीं दी जाती है, जबकि ऐसा होना चाहिए। बड़े से बड़े परीक्षाओं में, सिविल सेवा में, यूपीएससी के द्वारा, अन्य स्टेट पीसीएस के द्वारा वेटिंग लिस्ट जारी किया जाता है और जो कैंडिडेट ज्वाइन नहीं करते हैं, जिनकी सीटें खाली रह जाती है, उस पर जो है वेटिंग लिस्ट के माध्यम से उन पर ज्वाइनिंग कराई जाती है। और बिहार में शिक्षक बहाली इतनी बड़ी प्रक्रिया हुई, आ, आ, पूरा संसाधन लगा, छात्र इसमें लगे, परीक्षा दिए लाखों लाख की संख्या में, और सीटें भी खाली रह जाएं और उनका नौकरी ना हो, ये बड़ा दुखदाई है। और ऐसे में छात्रों का यही कहना है कि सरकार पहल करे और आयोग वेटिंग लिस्ट जारी करे, और ये होना चाहिए। आशा करेंगे कि इस इसको लेकर जो है सरकार के द्वारा सकारात्मक कदम उठाया जाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को नौकरी देने के लिए सरकार ने आ, ये पहले ही कह रखा है कि हम कम से कम पचहत्तर हज़ार सीट, पचहत्तर परसेंट सीट जो है वो फुलफिल करेंगे। पचहत्तर परसेंट ही क्यों, अगर हो सकता है तो हंड्रेड उसे किया जाए। और जो भी अब ये नहीं है कि अब वेटिंग लिस्ट के लिए जो है मिनिमम क्वालिफाइंग नंबर में भी आप छूट दें, ऐसी भी बातें नहीं हैं। लेकिन बहुत सारे कैंडिडेट हैं, क्योंकि देखा जाए प्राइमरी में तो कट ऑफ हाई की बातें हो रही है, साठ पैंसठ के पास आसपास जनरल कैटेगरी का कट ऑफ की बातें हो रही हैं। तो कट ऑफ कुछ वेटिंग लिस्ट के लिए कट ऑफ गिराया जा सकता है, क्योंकि प्राइमरी में आप कट ऑफ देख सकते हैं बहुत ज़्यादा हाई है, इसका मतलब योग्य कैंडिडेट हैं और उनको आप नौकरी दें, यही छात्रों की मांग है। तो गुजारिश है आयोग से, सरकार से कि इस दिशा में कोई सकारात्मक पहल की जाए और प्राइमरी विद्यालय में ज़्यादा से ज़्यादा युवाओं का कल्याण हो सके, जो परीक्षा दिए हैं उनके दिशा में, नौकरी देने की दिशा में विचार जरूर किया जाए। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The Bihar Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।